आज का हमारा क्वेश्चन है for 295.781 find the digit in यहाँ पे हमें प्लेसेस दिए गए हैं और हमें ten tens hundred hundreds ones और थाउजेंड्स प्लेस में कौन सा डिजिट आया है वो निकालना है। Hello learners maths tube learning में आपका स्वागत है। हमें जो नंबर दिया गया है वो है 295.781 यहाँ पे फाइव है वंस प्लेस में, नाइन है tens place में और टू है hundreds place में। डेसिमल के बाद जो नंबर्स आते हैं वो है डेसिमल वाला पोर्शन। यहाँ पे जो सेवन है, जो फ़र्स्ट ब्लैंक आता है, डेसिमल के बाद जो फ़र्स्ट आता है उसे हम कहते हैं tenth place. जो tenth के बाद जो है राइट में उसे हम कहते हैं hundredth place. हंड्रेड के बाद टी एच और जो हंड्रेड के बाद वाला जो आता है इसे कहा जाता है thousandth. थाउज़ेंड लिखेंगे और फिर टी एच। तो हमने अपना placevaluechart बना लिया है अपने नंबर्स को देख के। हमें जो क्वेश्चंस दिए गए थे अब उसे हम आराम से फिल कर सकते हैं ये वाला चार्ट देख के। तो tens place में हमें कहा गया था डिजिट ढूँढने, तो tens place में जो डिजिट है वो है, यहाँ से देख के बोल सकते हैं nine. Tens place, tens place यानी ये डेसिमल वाला पार्ट पूछ रहा है। Tenth place में है सेवन। नेक्स्ट है पूछा गया है hundreds, hundreds में है टू और hundreds, hundreds हुआ डेसिमल वाला पोर्शन, hundredth में है एट डिजिट। नेक्स्ट है ones place, ones place में है फाइव, thousand है वन। तो ये हमारा पूरा आंसर हो गया। अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल Maths Tube Learning को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching. Bye.